Hello student, welcome to our channel topper me. This is an online learning platform. इस वीडियो में हम देखने वाले हैं well condition and ill condition triangle, जो Surveying का पार्ट है, जो आता है Civil Engineering में। और इसमें जो हम triangle का सिलेक्शन करते हैं उसके बारे में जानेंगे कि well condition triangle कौन से होते हैं और ill conditioned triangle कौन से होते हैं। तो देख लीजिए, सबसे पहले जो है हमारे अब तक के जो हमने लेक्चर्स कवर किए हैं, तो आपको इतने सारे ये लेक्चर दिए हैं, इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दे दिया है। और सबसे लास्ट वाला जो लेक्चर था वो था ये इंपॉर्टेंट यूनिट के ऊपर, कि आप इसको अटेंड कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दी है, आप उसको वहाँ पे क्लिक करके उसको अटेंड कर सकते हैं। तो आइए बढ़ते हैं नेक्स्ट। सबसे पहले अब देख लेते हैं well condition and ill condition triangle के बारे में जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है वो। तो सबसे पहले आएगा well conditioned triangle, ठीक है। well conditioned triangle में जो इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है जो आपको समझना है, तो वो है सबसे पहला, in well condition triangle no angle in it in it is less than 30 degree. 30 degree में एक भी एंगल नहीं होगा और ग्रेटर देन 120 डिग्री, ठीक है। जो भी हमें चाहिए वो 30 डिग्री से ऊपर चाहिए और 120 डिग्री से नीचे चाहिए, ठीक है। ये वाले अपने को एक सबसे इम्पोर्टेंट जो पॉइंट है इसको याद रखना है। उसके बाद अगर कोई एक triangle है जिसे हम वेल कंडीशन या फिर बेस्ट कंडीशन और ideal triangle बोल सकते हैं, तो वो होता है इक्विलैटरल triangle. इक्विलैटरल triangle क्यों? क्योंकि तीनों भी साइड इसके सेम होते हैं और उसके जो भी उसके एंगल्स है वो तीनों भी सेम होते हैं। जैसे कि इक्विलैटरल triangle जिस तरह से मैंने निकाल लिया, तो इसके तीनों भी एंगल और तीनों भी साइड क्या रहेंगे, सेम रहते। तो इसके टोटल इंटीरियर एंगल हम के, कितना होता है आपको पता है कि 180 डिग्री होता है। तो इसके जो तीनों भी एंगल रहेंगे वो 60 डिग्री करके इसके एंगल्स रहेंगे, ठीक है। आगे जो डायग्राम आएगी उसमें मैं आपको दिखा दूंगा कि इक्विलैटरल triangle एक्चुअल में कैसे होता है। उसके बाद जो थर्ड पॉइंट है उसको देखते हैं, वो है apex point of well condition triangles are very sharp. जो well conditioned triangles के अपेक्स पॉइंट होते हैं आर वेरी शार्प होते हैं, इसीलिए उसके जो हम लोकेट करते हैं, इसे हम जो भी लोकेट करते हैं, ये जो उसके जो अपेक्स है इसे लोकेट करना बहुत ही इजीली हो जाता है। और by single dot, single dot से हम, सिंगल यहाँ पे डॉट चाहिए, सिंगल डॉट से हम उसे लोकेट कर सकते हैं, ठीक है। सिंगल डॉट से हम उसे लोकेट कर सकते हैं। और आ, जो उसके शार्पनेस है वर्टेक्स है, सबसे पहले ये वर्टेक्स क्या है इसको समझ लीजिए। अपेक्स पॉइंट, अपेक्स पॉइंट का मतलब होता है कि मान लो ये आपका triangle है, तो इसके जो अपेक्स पॉइंट रहेंगे ये वाला रहेगा, इसके जो कॉर्नर्स रहेंगे ये रहेगी उसके अपेक्स पॉइंट, ठीक है। तो अपेक्स पॉइंट जो भी है इसके, तो वो क्या रहते हैं, वेरी शार्प रहते हैं, ताकि आपको ये पॉइंट है ना, तो सिंगल डॉट में इसके पॉइंट आप मेंशन कर सकते हो, ठीक है। तो फिर नेक्स्ट टाइम अगर कोई काम करते हो आप, तो इसके पॉइंट यहाँ उधर, मतलब दूसरी साइड में हिलने की कोई चांसेस नहीं रहते, इसलिए इसका जो relative displacement of plotted point है वो निग्लिजिबल रहता है, मतलब जीरो ही रहता है। ठीक है, तो आइए इसके डायग्राम्स देख लेते हैं। तो सबसे पहले तो आप क्या कीजिए, इसको मैं रब कर देता हूँ, आपको अगर ये लिखना है तो आप लिख सकते हैं या फिर इसका स्क्रीनशॉट निकाल सकते हैं। तो आइए इसके डायग्राम देख लीजिए। ये तीनों भी एंगल्स जो है, तीनों भी triangle है, इसके अंदर जो एंगल दिए हैं, जो आपका ये सबसे पहला वाला पॉइंट है इसको सेटिस्फाई करते हैं, इसलिए ये triangle कौन से हो गए आपके well condition triangle. ये तो आपका इक्विलेटरल triangle है, तीनों भी एंगल्स के सेम है, तो इक्विलेटरल triangle सेकंड वाला भी आपका वो कंडीशन सेटिस्फाई करता है और थर्ड वाला भी कंडीशन सेटिस्फाई करता है। तो आइए बढ़ते हैं अभी नेक्स्ट वाला देखते हैं। नेक्स्ट में है ill condition triangle. जैसे कि हमारा जो well conditioned triangle था इसके अपोजिट ill conditioned triangle में आएगा। ठीक है, ill conditioned triangle में क्या आएगा कि वेल कंडीशन, यहाँ पे आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे इल कंडीशन करना पड़ेगा। Ill condition triangle have less than less than thirty degree रहता है और ग्रेटर देन 120 डिग्री रहता है। ठीक है, वहां पे क्या करना था, लेस देन 30 डिग्री नहीं चाहिए था और 120 डिग्री से ऊपर नहीं चाहिए था। यहाँ पे थोड़ा उल्टा होगा। ठीक है, इल कंडीशन है इसलिए यहाँ पे उल्टा होगा। इसलिए क्या हो जाता है, इसलिए ये triangle परफेक्ट नहीं रहते, इसलिए हम इसको यूज नहीं करते हैं चेन Surveying में। चेन Surveying में हमको triangle वेल कंडीशन चाहिए, इसलिए हम इसको यूज नहीं करते। और इसके जो अपेक्स पॉइंट रहते हैं इल कंडीशन के, वो not very sharp है ना, वो शार्प नहीं रहते और वेल डिफाइंड नहीं रहते। ठीक है, इधर उधर होने की उसकी संभावना रहती है, इसलिए इसका डिस्प्लेसमेंट जो है रिलेटिव डिस्प्लेसमेंट, वो प्लॉटेड पॉइंट का क्या हो जाता है, रिलेटिव डिस्प्लेसमेंट ऑकर हो जाता है। इसीलिए उसमें क्या है कि कंसिडरेबल एरर is plotting, इसमें क्या हो जाता है, एक कंसिडरेबल एरर आ जाता है उसमें। तो आइए इसका देख ले, देखते हैं कि इसका एग्जांपल कैसा है। तो ये है आपका इल कंडीशन। तो देखिए ना, इसको कंपेयर कीजिए लास्ट वाले triangle से, ये वाले triangle देखिए, इसमें अगर कोई सर्वे करना है, इसका एरिया निकालना कितना आसान हो जाएगा, और इसको कंपेयर कीजिए ये, ये वाला कितना डिफिकल्ट हो जाएगा, कितना डिफिकल्ट है ना। ये वाला जो उसका एंगल है लेस देन 30 डिग्री है, ये वाला लेस देन 30 है, ये मोर देन 120 है, तो इसलिए ये डिफिकल्ट हो जाता है, इसलिए इसे ill conditioned triangle कहते हैं। ठीक है, इतना आसान था ये दोनों भी triangles को समझना। तो आप इसके स्क्रीनशॉट निकाल सकते हैं, इसकी डायग्राम निकाल सकते हैं और आपके एग्जाम में भी ये काम आएगा। ठीक है, वैसे तो जनरल पॉइंट ऑफ व्यू से भी ये काम में आता है, अगर आप सिविल इंजीनियर हो तो आपके लिए ये बहुत ज़्यादा यूजफुल है।
तो कुछ अलग वीडियोस भी मैंने बनाए हैं इस चैनल पे, तो आप वो भी विजिट कर सकते हैं। जैसे कि triangles हो गए, अलग-अलग टाइप के triangles है, उसमें भी आपको ये दिखाई, मतलब इसमें आपको वो दिख जाएंगे। उसके बाद उस triangle का अगर एरिया निकालना है तो सिंपल फॉर्मूला आपको पता है, half into base into height रहता है। लेकिन अगर तीनों भी साइड उसके पता है तो कैसे निकालना, तो उसके लिए हेरान्स फार्मूला रहता है और हेरान्स फार्मूला से आप वो निकालते हो। तो ये वीडियो भी आप विजिट कर सकते हो, इसकी भी मैंने लिंक दे दी है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। साथ ही में ये थर्टी सिक्सटी नाइन्टी थ्योरम जो है वो Surveying में काम आता है, ये फोर्टी फाइव फोर्टी फाइव नाइन्टी भी काम आता है, पाइथागोरस भी काम आता है। तो छोटे-छोटे वीडियोज है, इसको भी आप विजिट कर सकते हो, ठीक है। तो इसी तरह के वीडियोज इस चैनल पे आते हैं, तो आप इस चैनल के साथ बने रहिए। Thank you so much for listening me, thank you so much for your love and support. God bless you.